देखा बच्चों आपने कितना अमेजिंग सा रिजल्ट मिला, बिल्कुल मिनटों में साफ हो गया। गंदा बाथरूम सबको बुरा लगता है, लेकिन करने का मन नहीं करता, ऐसा लगता है कौन करे इतनी मेहनत। तो अब वो मेहनत आपकी बिल्कुल बच गई, मिनटों में आपका काम आसान हो गया।
नॉर्मल सफाई तो हम फिर भी कर लेते हैं, लेकिन बाथरूम की जो टाइलें होते हैं ना, उसे साफ करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और साफ नहीं करो तो गंदा बाथरूम अच्छा नहीं लगता है। तो उसको कैसे साफ किया जाए, वो भी बिना मेहनत के।
ये सोल्यूशन मिनटों में आपके सारे काम निपटा देगा। यहाँ मैंने लिए कुछ नींबू के छिलके, नींबू नहीं नींबू के छिलके जो हम डस्टबिन में फेंकते हैं, उसमें डालकर थोड़ा पानी और नमक डालकर ग्राइंड कर लीजिए मिक्सी में, एक सोल्यूशन बना लीजिए।
ये नींबू मैंने स्पेशल बाथरूम के लिए नहीं मंगाए, नींबू का रस यूज करने के बाद जो छिलके बचते हैं ना, उन्हीं का यूज है। नींबू से साफ तो होगा ही, इस बाथरूम में जो खुशबू आएगी बस बार बार नहाने का मन करेगा।
अब जितना मिश्रण आपको चाहिए सफाई के लिए उतना आप कोई खराब सी कटोरी में डाल दीजिए। अब इसमें मिला दीजिए, एक और एक ग्यारह हो जाएंगे। जब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हार्पिक। अब आपको लगेगा हार्पिक जो हम बाथरूम में यूज करते हैं, कोई बात नहीं, आप एक हार्पिक की बॉटल हमेशा अलग भी रख दीजिए जो कि आप इन कामों के लिए यूज कर सकते हैं। ये बहुत अमेजिंग रिजल्ट देगा जब दोनों मिलते हैं। अकेला हार्पिक भी इतनी सफाई नहीं करता जितना नींबू और नमक के साथ मिलकर करता है। अब यहाँ पर जो मैंने गलती की है आप मत कीजिए, मुझे पहले ही ग्लव्स पहनना चाहिए था लेकिन मैंने नहीं पहने, अब आप जरूर पहनिए। उसके बाद बाथरूम में गंदी सी गंदी टाइल या जो भी गंदी जगह है जिसे आपको साफ करने का मन है वहां लगाना है, रगड़ना नहीं है।
अब इसे लगाकर थोड़ी देर छोड़ दीजिए, अपने काम में लग जाइए, फिर चलते हैं उसे साफ करने के लिए।
उसके बाद दस मिनट बाद स्कॉच ब्रश या जो भी जिससे आप सफाई करते हैं, ग्लव्स पहनने के बाद आप इसे हल्के हाथ से रब कीजिए। आपको कोई मेहनत नहीं लगेगी, घिसना ही नहीं है, बस जैसे जैसे आप हटाते जाओगे वो बिल्कुल क्लीन हो गया है। है ना बहुत बढ़िया सी चीज। अब पानी डालकर वाइप कर दीजिए, हो गया मजेदार सा काम।
देखा आपने, बिना मेहनत के हमारा बाथरूम चमक गया। इसे यूज कीजिए, जो वेस्ट मटेरियल है आपका नींबू के छिलके बहुत काम आएंगे, बाथरूम चमाचम हो जाएगा।
अब चलते हैं नींबू के छिलके का एक और कमाल देखने। अक्सर इस तरह का आयरन का तवा होता है जो कि डोसे के काम आता है या रोज रोटी पराठे भी इस पर बनते हैं। इसे हमें आठ से दस दिन में साफ करना चाहिए। इसे हमें करना कैसे है, इसे गैस पर रखिए, गैस ऑन करिए, थोड़ा सा पानी डालिए, गैस बिल्कुल स्लो ही रखिए और इसमें थोड़ा नमक, थोड़ा मीठा सोडा और नींबू का छिलका, इससे आप साफ कीजिए। और एक लीजिए दिया। दिया अभी हाल ही में दिवाली निकली है तो बचा हुआ दिया जो होता है बस उसी से आप इसे रगड़ लीजिए।
आप देखेंगे बहुत बढ़िया चमक जाएगा। हमारी नानी दादी भी तवे पर दिया रगड़ कर ही उसे साफ करती थी, लेकिन उस समय राख होती थी। अब हम नींबू और मीठा सोडा लेते हैं, बहुत ही बढ़िया, बिना मेहनत के आयरन का तवा साफ हो जाता है। अब एक छोटी सी ट्रिक और कर लीजिए, जब भी आप आयरन का तवा साफ करते हो, अगर उस पर दो तीन बूंदें ऑयल लगाकर थोड़ा पोंछ लेंगे तो उस पर जंक मतलब रस्ट नहीं चढ़ेगा, जिससे वो बहुत ही परफेक्ट रहेगा। अब आप बनाइए इस पर डोसा, टिक्की, जो भी सब्जी बनाओगे, जो भी कुछ करोगे, चिपकेगा नहीं। बहुत ही परफेक्ट तवा साफ हो गया है। बच्चों, ये छोटी छोटी ट्रिक आपको कैसी लगती हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपका एक कमेंट, आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है।